ऑर्गेनाइजेशन का जो मैनेजमेंट होता है उसमें तीन लेवल हुआ करते हैं। कॉर्पोरेट लेवल को हम कहते हैं टॉप लेवल, बिजनेस लेवल को हम कहते हैं मिडिल लेवल और फंक्शन लेवल को हम कहते हैं low level of management. Organisation बड़ी लार्ज हो, मल्टी डिविजनल हो, उसको कई तरीके के बिजनेसेस को हैंडल करना पड़ता है। जैसे हम टाटा की बात कर लेते हैं तो टाटा नमक भी बनाता है, टाटा तनिष्क की ज्वेलरी बनाती है, ताज ग्रुप होटल को भी देखते हैं, इनकी एयरलाइंस भी हैं, टाटा कम्युनिकेशन भी है, टाटा मेमोरियल ऑफ हॉस्पिटल्स भी हैं। इसी तरीके से हम पतंजलि की बात करते हैं। पतंजलि बाबा रामदेव की कंपनी हेल्थ केयर में भी है, फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स में भी है, ऑर्गेनिक फूड में भी है, मेडिसिनल ऑयल और हर्ब्स में भी है, वेरियस टाइप के बिजनेस करते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में जो मल्टीपल बिजनेसेस कर रहे हैं, मल्टीपल प्रोडक्ट लाइन्स हैं उनकी, उनके मैनेजमेंट के तीन लेवल होंगे। टॉप लेवल जिसको हम कहते हैं कॉर्पोरेट लेवल, इस लेवल पे कौन बैठा करता है? इस लेवल पे बैठते हैं CEO, chairman and so on. फिर होता है मिडिल लेवल जहाँ पे बैठते हैं जनरल मैनेजर्स, और फिर होते हैं लो लेवल जहाँ बैठा करते हैं अपन फंक्शनल हेड। फंक्शनल हेड मतलब management, management, manager of HR, manager of sales, manager of purchase, manager of accounting, इस तरीके के लोग यहाँ पे बैठा करते हैं। तो तीन तरीके के हमारे मैनेजमेंट लेवल हो गए, टॉप, मिडिल और लो। यहाँ पे जो जनरल मैनेजर्स होते हैं वो पहले दो लेवल पे पाए जाते हैं, मतलब टॉप लेवल पे और मिडिल लेवल पे पाए जाएंगे आपके जनरल मैनेजर, लेकिन लोएस्ट लेवल पे नहीं होते। लेकिन उनके स्ट्रेटेजिक रोल अलग-अलग होते हैं। जब वो टॉप लेवल पे होते हैं तो उनका रोल अलग है, जब वो मिड लेवल पे आ जाते हैं तो उनका रोल अलग हुआ करता है। ऑर्गेनाइजेशन जो होती है हमारी, उसको डिवाइड किया जाता है नंबर ऑफ सेगमेंट्स में, ताकि पर्टिकुलर प्रोडक्ट एंड सर्विसेज को एक साथ सर्व किया जा सके। ठीक है, तो ऐसे सारे के सारे कंपनी के प्रोडक्ट एंड सर्विसेज के अनुसार बांटे जाने वाले डिवीजन को हम सेल्फ कंटेंट यूनिट या एसबीयू का नाम दिया करते हैं। क्या नाम देते हैं अपन? एसबीयू का नाम दिया करते हैं। तो अब आगे से हम अपने प्रोडक्ट एंड सर्विसेज को एसबीयू के अनुसार देखने जा रहे हैं। जनरल मैनेजर्स क्या करते हैं, इन डिवीजन्स को अपने साथ लेते हुए पर्टिकुलर प्रोडक्ट लाइन के अनुसार हेल्दी ग्रोथ देने के लिए काम में लाया करते हैं। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है हमारी स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट की कि हम अपने कॉम्पिटिटिव एडवांटेज को जनरेट करें ताकि हम ज़्यादा अच्छा रिटर्न प्राप्त कर सकें, चाहे हम एसबीयू को साइंटिफिकली डिज़ाइन क्यों ना करना पड़े, करेंगे। तो एसबीयू एक ऐसा तरीका है जो वो कंपनी अडॉप्ट किया करती है जो मल्टीपल बिजनेसेस में है और मल्टीपल प्रोडक्ट लाइन लाया करती है। तो हम क्या करते हैं, कॉमन स्ट्रेटजी से इस, इस एसबीयू को डील करने का एक मेथड बनाते हैं। वैसे तो डिटेल में इन सब के बारे में चैप्टर नंबर चार में डिस्कशन पाँच में है, लेकिन चूंकि बात निकल पड़ी है इसलिए मेरे को लगता है मुझे समझाना चाहिए। तो एसबीयू अपने आप में एक सेल्फ कंटेंट यूनिट है, इसका अपना एक मैनेजमेंट हेड होता है, इसके अपने बजट्स होते हैं और ये डिसाइड करता है <clears throat> कि हम कैसे मैनेजमेंट में एसबीयू के आधार पर बिजनेस को फायदा पहुंचा सकते हैं कॉमन स्ट्रेटजी के तहत। जो हमारा पहला लेवल होता है जिसको ए लेवल कहते हैं, कॉर्पोरेट लेवल कहा करते हैं, यहाँ पे बैठते हैं chief executive officer CEO, senior executive बैठते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बैठते हैं, कॉर्पोरेट स्टाफ बैठते हैं। इंडिविजुअल जो होते हैं वो डिसीजन मेकिंग में डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट किया करते हैं। कॉर्पोरेट लेवल मैनेजमेंट का रोल ये है कि हमारी डेवलपमेंट और स्ट्रेटजी जो है वो पूरी ऑर्गेनाइजेशन के लिए होनी चाहिए और उसी के अनुसार हम क्या करेंगे, रिसोर्सेज को एलोकेट करेंगे डिफरेंट बिजनेसेस में, उन्हीं के अनुसार हम स्ट्रेटजीज का निर्माण करेंगे और उन्हीं के अनुसार पूरी ऑर्गेनाइजेशन को फायदे की स्थिति तक लेकर जाएंगे। एक डायग्राम आपके सामने बना हुआ है तीन लेवल का। कॉर्पोरेट लेवल जिसको अपन टॉप लेवल कहा करते हैं, ये हेड ऑफिस कहलाती है, इस पे सीईओ बैठ सकते हैं और दूसरे सीनियर एग्जीक्यूटिव भी बिठाए जा सकते हैं। दूसरा होता है डिविजनल लेवल। डिविजनल लेवल वो होता है जो बिजनेस लेवल कहलाता है, यहाँ पे इंडिविजुअल बिजनेस के लिए स्कीमें बना करती हैं। और लास्ट होता है फंक्शनल लेवल, जहाँ पे हम फंक्शनल हेड्स को बिठाएंगे जो कि फाइनेंस, अकाउंटिंग, परचेज, मार्केटिंग से हो सकते हैं। तो इस तरीके से तीन लेवल आपको नज़र आ रहे हैं, टॉप, मिडिल और लो। टॉप लेवल सबसे ऊंचा है, मिडिल लेवल सेकंड है और लो लेवल सबसे अंत में होता है। इसके नीचे वर्कर्स काम किया करते हैं। तो डायग्राम को अच्छे से समझ लो, आंखों में बिठा लो, समझ लो, बढ़िया से देख लो।